ईश्वर है अथवा नहीं, यह प्रश्न तब से ही चला आ रहा है जब से धर्म mazhab अस्तित्व में आया है। हर कालखंड में कुछ लोगों ने ईश्वर पर विश्वास किया है तो कुछ ने मानने से इनकार कर दिया। धर्म mazhab में विश्वास करने वाले ईश्वर में विश्वास करते हैं और ये लोग ईश्वर के अस्तित्व को लेकर थोड़ा भी गलत नहीं सुनना चाहते। अगर आपने बोल दिया कि आत्मा ईश्वर जैसा कोई भी दावा आज तक साबित नहीं हुआ है, कोई भी ऐसा व्यक्ति सामने नहीं आया जिसने साबित किया हो कि उसने आत्मा परमात्मा का साक्षात दर्शन किया हो और इसके बारे में जानकारी रखता हो, लेकिन लोग फिर भी आत्मा और ईश्वर में विश्वास करते हैं, यह अंधविश्वास ही है। बस इतना ही कहने की ज़रूरत है। उसके बाद देखिए, ईश्वर में विश्वास करने वाले आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, तरह तरह के प्रश्न पूछेंगे जिसका कोई हाथ पैर ही नहीं होगा। ईश्वर को अंधविश्वास कहने पर आस्तिक अपना मत प्रस्तुत करते हैं और कहते हैं कि साइंस में भी अंधविश्वास है, क्योंकि आज बहुत से वैज्ञानिक यह मानते हैं कि एलियन एग्जिस्ट करते हैं, जबकि एलियन के होने का आज तक एक भी सबूत नहीं मिला। अतः वे लोग जो ईश्वर पर प्रश्न खड़ा करते हैं वे वे स्वयं ही अंधविश्वासी हैं, क्योंकि एक तरफ ईश्वर के प्रमाण नहीं मिलने पर अंधविश्वास कहना और एलियन को बिना प्रमाण के मानना, यह विज्ञान और नास्तिक वैज्ञानिकों का अंधविश्वास ही है। यह है आस्तिकों का दावा। लेकिन सच्चाई क्या है? वैज्ञानिक यह अनुमान लगाते हैं कि जिस तरह पृथ्वी पर जीवन उत्पन्न हुआ, ठीक उसी प्रकार हो सकता है कि किसी न किसी कारण से दूसरे ग्रहों पर भी जीवन हो सकता है। यह वैज्ञानिकों का अनुमान मात्र है, यहाँ विश्वास की बात ही नहीं है, तो अंधविश्वास की बात ही छोड़िए। लेकिन धार्मिक लोग यह पूर्ण रूप से दावा करते हैं कि ईश्वर है, कहाँ है प्रमाणित नहीं करते, बस यूं ही गपोड़ देते हैं। यह भी दावा करते हैं कि हर पशु पक्षी, ग्रह, तारे और यह पूरा यूनिवर्स उसी ने बनाया है। इस दावे का कोई प्रमाण नहीं है, अतः यह अंधविश्वास नहीं तो और क्या है। लेकिन आस्तिकों को किसी तरह ईश्वर को जिंदा रखना है, क्योंकि जब तक ईश्वर है तब तक धर्म mazhab है, और जब तक धर्म mazhab है तब तक धर्म mazhab के नाम पर दंगा फसाद है, और जब तक दंगा फसाद होगा तब तक राजनीति में कुछ खास लोग सक्रिय और सफल रहेंगे। इसीलिए अच्छा रहेगा कि विज्ञान को भी अंधविश्वास से जोड़ दिया जाए। इससे फायदा यह होगा कि धर्म और विज्ञान एक ही सिक्के के दो पहलू बन जाएंगे। लेकिन ये आज संभव नहीं है। ईश्वर के संबंध में ईश्वर में विश्वास करने वाले कहते हैं कि ईश्वर कण कण में है। ईश्वर को नहीं मानने वाले जवाब देते हैं, अगर ईश्वर कण कण में है तो जन जन में इतनी अराजकता क्यों है? ईश्वर कण कण में है अर्थात संसार का ऐसा कोई भी जगह नहीं है जो ईश्वर से भरा नहीं हो। अर्थात इसका मतलब है कि हर चीज़ में ईश्वर है। आप में भी ईश्वर, हम में भी ईश्वर, पत्थर में भी ईश्वर, मिट्टी में भी ईश्वर, पानी में भी ईश्वर, सब में ईश्वर, शोषित में भी ईश्वर, शोषक में भी ईश्वर, चोर में भी ईश्वर, डाकू में भी ईश्वर, बलात्कारी में भी ईश्वर, सब में ईश्वर, क्योंकि आप ही कह रहे हैं कण कण में है ईश्वर।
ईश्वर को नहीं मानने वाले कहते हैं, अगर कण कण में ईश्वर है तो वो दिखाई क्यों नहीं देता है? इसके जवाब में आस्तिक लोग तर्क देते हैं कि हवा भी दिखाई नहीं देती। क्या इसका मतलब हवा नहीं होती है? विद्युत भी दिखाई नहीं देता, इसका क्या मतलब है कि विद्युत भी नहीं होता? सोच समझ भी दिखाई नहीं देता, इसका क्या मतलब है कि सोच समझ होता ही नहीं है? यह है आस्तिकों के तर्क। लेकिन जरूरत है आस्तिकों को मार्ग दिखाने का। हम किसी चीज़ को नहीं देख सकते, इसका क्या मतलब है कि वह है ही नहीं? बिल्कुल नहीं। दुनिया में ऐसी बहुत चीज़ें हैं जिसे हम अपनी नंगी आंखों से देख नहीं सकते, जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, एटम, सेल इत्यादि। इसका मतलब यह नहीं कि हम इसे देख ही नहीं सकते, बल्कि हम इसे माइक्रोस्कोप द्वारा जरूर देख सकते हैं। आधुनिक विज्ञान सिर्फ देख ही नहीं सकता, बल्कि विज्ञान ने भी बताया है कि सूक्ष्म जीव किस तरह अपना जीवन यापन करते हैं, अर्थात किस तरह इनके शरीर का कार्य संपन्न होता है। आज विज्ञान हमें सूक्ष्मदर्शियों की सहायता से इसे दिखा सकता है। यहाँ तक कि बहुत दूर की वस्तुओं को देखने के लिए हबल टेलीस्कोप जैसे दूरबीन भी बनाए जा चुके हैं। अतः यह कहना बिल्कुल बेवकूफ़ी है कि जो हमें दिखाई नहीं देता है उसे हम देख नहीं सकते हैं, बल्कि हम किसी भी वस्तु को सूक्ष्मदर्शी या किसी न किसी वैज्ञानिक तकनीक की सहायता से देख सकते हैं। अब आस्तिक कहेंगे हवा दिखा के बताओ, तो क्या हम उन्हें हवा दिखा पाएंगे? तो उत्तर है जी हाँ। ऐसा तो कई तरीकों से हवा को दिखाया जा सकता है, लेकिन आज हम उदाहरण देंगे सिर्फ स्लिडेन इफेक्ट का। इसकी सहायता से हम हवा को गति करते हुए देख पाएंगे। अतः यह कहना मूर्खतापूर्ण है कि हम हवा को नहीं देख सकते हैं। आस्तिकों का अगला तर्क होता है कि विद्युत भी नहीं दिखता है, तो क्या विद्युत भी नहीं होता है? ठीक इसी प्रकार ईश्वर भी होता है लेकिन दिखता नहीं है। तो आइए आज हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि विद्युत दिखता है या नहीं। बात सीधी सी है, अगर हम किसी कंडक्टर अथवा सुचालक को बैटरी से जोड़कर स्विच ऑन करते हैं तो सुचालक के इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव की दिशा में मूव करने लगता है, जिससे इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में करंट प्रवाहित होने लगता है। तो आप बताइए कि क्या हम इलेक्ट्रॉन को नहीं देख सकते? बिल्कुल देख सकते हैं। अतः आस्तिकों का यह दावा भी फेल हो गया। अगला तर्क आस्तिक प्रस्तुत करते हैं कि सोच समझ, तर्क और बुद्धिमत्ता को हम नहीं देख सकते। तो क्या तर्क सोच समझ नहीं होता है? ठीक इसी प्रकार ईश्वर भी होता है लेकिन वह दिखता नहीं है। तो आइए इसका भी हम खंडन करते हैं। हम किसी वस्तु को तब देख पाते हैं जब प्रकाश की किरणें उस वस्तु से परावर्तित होकर हमारे आँख के कॉर्निया से होते हुए हमारे आँख के अंदर प्रवेश करती है। तब यह किरणें नेत्र लेंस से अपवर्तित होकर रेटिना पर उस वस्तु की उल्टी तस्वीर बनाती है, जिसे हमारा मस्तिष्क सीधा करके देखता है। अर्थात हमारा मस्तिष्क ही कारण है किसी वस्तु को देखने का। अतः जब हम किसी व्यक्ति विशेष या किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं या तर्क करते हैं तो खुद ही इमेजिनेशन द्वारा तस्वीरें बनती है। अतः यह जरूरी नहीं है कि हम आँख से देखें तभी दिखाई देगा, क्योंकि किसी भी चीज़ को देखने का अंतिम कारण मस्तिष्क ही है। अतः हम किसी भी इमेजिनेशन सोच समझ को मस्तिष्क द्वारा देख सकते हैं, समझ सकते हैं। आस्तिकों द्वारा पूछे गए उपरोक्त सारे प्रश्न बेसलेस हैं। hindu धर्म में ईश्वर को लेकर कई मान्यताएं हैं। कोई मानता है कि ईश्वर साकार है तो कोई कहता है कि ईश्वर निराकार है।
ईश्वर साकार है, इसका मतलब तो समझ में आता है, क्योंकि कोई भी वस्तु अगर अस्तित्व में है तब तो उसका कोई न कोई आकार तो जरूर ही होगा। लेकिन यह समझ में नहीं आता कि ईश्वर का अस्तित्व है लेकिन उसका कोई आकार ही नहीं है, वह आकार से परे है, निराकार है। साथ ही साथ यह भी दावा किया जाता है कि उसमें ना तो गंध है और ना रंग है, मतलब कि सीधा कहें तो ईश्वर है ही नहीं। लोगों को मूर्ख बनाने के लिए इसे इस ढंग से परिभाषित किया जाता है कि लोग इस पर सोचे ही ना, चुपचाप मान ले। कोई ईश्वर को साकार कहता है तो कोई ईश्वर को निराकार कहता है, कोई कहता है ईश्वर कण कण में है तो कोई और कहता है अल्लाह सातवें आसमान पर रहता है। तब सवाल खड़ा हो जाता है कि मंदिर और मस्जिद में कौन रहता है। इससे स्पष्ट हो जाता है कि दुनिया का हर एक धर्म ईश्वर के अस्तित्व को लेकर आज कंफ्यूज है, मतलब कि ईश्वर का अस्तित्व भ्रम अथवा षड्यंत्र के अलावा कुछ नहीं है। अगर हम इस बात को मान लें कि कण कण में ईश्वर रहता है, तब भूत प्रेत कहाँ रहता है, मरी हुई आत्मा कहाँ भटकती है? क्योंकि ईश्वर कण कण में है तो इसका मतलब ही है ईश्वर से हर जगह भरा हुआ है। तब तो प्रश्न खड़ा होता है, भटकने वाली आत्मा को संसार में जगह कैसे मिलता है?
If he's limited by time, he's not God. The guy who created this computer is not in the computer. He's not running around in there changing the numbers on the screen, okay? The God who created this universe is outside of the universe. He's above it, beyond it, in it, through it. He's, he's unaffected by it.
एक मिनट, ये बताइए कि आपने कंप्यूटर बनाया है, है ना? तो क्या कंप्यूटर के अंदर बैठे हैं आप या कंप्यूटर के बाहर बैठे हैं?
बाहर बैठा हूँ।
अल्लाह ने टाइम बनाया है, तो वो टाइम के अंदर कैसे बैठेगा? वो टाइम के बाहर है। अल्लाह ने स्पेस बनाया है, ये जो पूरा जमा, मकान है, पूरा यूनिवर्स है, वो यूनिवर्स में क्यों बैठेगा? वो यूनिवर्स के बाहर है।
कंप्यूटर बनाने वाला कंप्यूटर से बाहर है, ठीक उसी प्रकार यूनिवर्स को बनाने वाला अल्लाह भी यूनिवर्स से बाहर है। लेकिन प्रश्न यहाँ खड़ा होता है कि कंप्यूटर बनाने वाला कंप्यूटर में नहीं रह सकता, क्योंकि कंप्यूटर उसकी तुलना में बहुत छोटा है। लेकिन इंसान ने घर भी तो बनाया है, तो क्या वो इंसान उस घर में नहीं रह सकता? उस इंसान ने कार भी तो बनाया है, क्या उस कार में नहीं रह सकता? तब तो यह तर्क पूरा का पूरा फालतू साबित हो गया। इनका यह भी मानना है कि क्रिएटर कभी क्रिएशन नहीं हो सकता है। अगर हम इस तर्क को आधार मान लें तो हम कभी भी इंसानों को क्रिएशन नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसी बहुत सी चीज़ है जिसे इंसानों ने बनाया है। तब तो इंसान खुद क्रिएटर हो गया, वह क्रिएशन कैसे हो सकता है? अल्लाह या ईश्वर क्रिएटर है और इंसान क्रिएशन है, इसे साबित करने के लिए आपके पास क्या सबूत है? आपके पास क्या सबूत है कि अल्लाह और ईश्वर इंसानों को पैदा किया है? क्या ऐसा कोई मुल्ला, पंडित, पादरी पैदा हुआ है जो डार्विन के सिद्धांत को गलत साबित किया हो? जवाब है नहीं। और मैं दावे के साथ कहता हूँ पैदा भी नहीं लगा, क्योंकि डार्विन का सिद्धांत सत्य है, एक तथ्य है जो ईश्वर के अस्तित्व को ही समाप्त कर देता है।
दरअसल सभी धर्म एक ही हैं, सभी हिंसा और पाखंड पर आधारित है। इस्लामी जन्नत में विश्वास करते हैं, hindu स्वर्ग में विश्वास करता है, isai हेवन में विश्वास करता है। ये सभी एक ही हैं। इस्लामी जहन्नुम को मानते हैं, hindu नरक को मानते हैं, isai हेल को मानते हैं। ये सभी समान ही हैं। इस्लामी रूह को मानते हैं, hindu आत्मा को मानते हैं, isai सोल को मानते हैं, जबकि सब एक ही मान्यता है। फिर भी ये सभी धर्म एक दूसरे के दुश्मन हैं, क्योंकि ये सभी एक दूसरे को झूठा साबित करके अपना मत स्थापित करना चाहते हैं, ताकि संपूर्ण विश्व पर किसी खास मान्यता का वर्चस्व बना रहे,
जो विज्ञान और वैज्ञानिक विचारधारा के लिए खतरा ही है। हर धर्म mazhab अवतार और रसूलों का लंबा लाइन लगा रखा है।
इसके पीछे मानवों को धार्मिक बनाने की योजना रही है, लेकिन अल्लाह ईश्वर का यह योजना फेल होता रहा। नबी और अवतार आते रहे। अगर ईश्वर होता तो हमारे मस्तिष्क में ही अपने प्रति आस्था घुसा देता, उसे किसी बिचौलिए की जरूरत ही नहीं पड़ती। कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें।